Pakistan के कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए मीर हजार खान Khoso ने आज पद और गोपनीयता की शपथ ली। राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी ने आज एक समारोह में Khoso को शपथ दिलाई। इस मौके पर पूर्व प्रधानमंत्री राजा परवेज अशरफ और यूसुफ रजा गिलानी, विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता, शीर्ष सैन्य अधिकारी, नौकरशाह और राजनयिक मौजूद थे। आर्थिक संकट से जूझ रहे Cyprus को दिवालिया होने से बचाने के लिए यूरोजोन उसे 10 अरब यूरो का पैकेज देने पर राजी हो गया है। इस बेलआउट योजना को लागू करने के लिए Cyprus को अब बैंक तंत्र के आकार और अपने बजट में भारी कटौती करनी होगी। इसके अलावा बड़े पैमाने पर ढांचागत सुधार और निजीकरण को बढ़ावा देना होगा। दोनों पक्षों के बीच बेलआउट योजना लागू करने के लिए समय सीमा खत्म होने से कुछ घंटे पहले यह समझौता हुआ। यूरोजोन के सत्रह देशों के वित्त मंत्रियों ने इस पर अपनी सहमति जताई है। अफगानिस्तान की बगराम जेल को आज अमेरिका द्वारा अफगान अधिकारियों को सौंप दिया गया। अफगानिस्तान में अमरीकी नियंत्रण वाली जेलों को अफगान अधिकारियों को सौंपने के मुद्दे को लेकर हाल में दोनों देशों की सरकारों के बीच कुछ तनाव पैदा हो गया था। अफगानिस्तान और अमेरिका ने पिछले साल 9 मार्च को जेलों के नियंत्रण के बारे में एक समझौता किया था, लेकिन सभी कैदियों की रिहाई के मसले को लेकर समझौते पर अमल दो बार टाला जा चुका है। अमेरिका को आशंका है कि कुछ खूंखार कैदियों की रिहाई से सुरक्षा के लिए खतरा उत्पन्न हो सकता है। अमेरिकी नियंत्रण वाली जेलों को अफगान सरकार को सौंपना अफगानिस्तान में जारी सुरक्षा जिम्मेदारी के हस्तांतरण की प्रक्रिया का हिस्सा है। यह प्रक्रिया अगले साल के अंत तक सभी विदेशी सैनिकों की अफगानिस्तान से वापसी के साथ पूरी होगी। रूस में लोगों को अब बसंत के मौसम का इंतजार है, लेकिन सोमवार को मॉस्को में तीसरी बार जोरदार बर्फबारी हुई, जिसके कारण सड़क यातायात के साथ ही हवाई यातायात भी खासा प्रभावित हुआ। मौसम विभाग के मुताबिक मॉस्को में मार्च के महीने में होने वाली औसत बर्फबारी की एक तिहाई बर्फबारी सिर्फ पिछले 24 घंटे के दौरान ही हो गई। बर्फबारी के कारण मॉस्को रिंग रोड पर 20 किलोमीटर लंबा जाम लग गया।